गोल्ड के बारे में एक और मनीजी बात कही जाती है कि जितना भी बाजार में डर होना मार्केट में जितना ज्यादा डर हो गोल्ड उतना ही ज्यादा चलता है तो यह बात तो बिल्कुल सही है कि लोगो को लगता है कि सिफ है मैं हमेशा इसमें कि आपको पैसा आखिर अंत मे बनना ही है, मिलना ही है, पिछले कुछ तीन-चार सालों में कापी कुछ ऐसा हुआ भी है, कोबिड के बाद रूस, इकुरेन और इसराइल, हमास और ट्रेड वार और इस तरह की चीजे तो लगतार चलती ही रहती है, तो ऐसे में हेजिंग के लिए भी यह कापी महत्पूर्ण होता है, मरसा जोलर आशीज पेटे साहब हैं, डिरेक्टर है वावन हडी पेटे के, और जीजे सी जेर्म जोली कॉंसिल, जो देश की लीडिंग जोलरी असोसियेशन है, उसके वो चेर्मैन भी रह चुके हैं, शुकरिया आशीज पेटे साहब, आपसे मेरा सवाल होगा, आ आप चली बड़े डीप पॉकेट्स वाले होंगे, 26 स्टोर से हो सकता है, आपको दिक्कत ना हो, लेकिन चोटे जोलर्स हैं, चोटे-चोटे शहरों में हैं, वो इस इन्वेंट्री पर कैसे कंट्रोल करें, जो उचे भाव में उन्होंने खरीद लिया, चोंसाथ हजार का सो आपने सही का, पिछले कई सालों में जब मैं बिजनेस में आया तब ये पोजिचन थी कि सोने के भाव लगबग एक दो-दो महने तक भाव हिलते नहीं थे, सेम भाव पड़ा रहता था, लेकिन जैसे-जैसे मार्केट्स डेवलोप होने लगे, वैसे वोलेटिलिटी सोने क जिए प्रैस में बहुत जादा देखने को मिलती है, तो हेजिंग करना ये हर一個一个 dollar को छोटा सी, छोटा indicate dollar है, भी सबसे बड़ा гол 별로. उनको सोने कि प्रैस में हजिंग करना आज एकदम critical हो गया है अगर हम hedging के बारे में दो चीजे में कहना चाहूंगा दो चीजों के लिए price में हमें देखना पड़ता है जो हमारे day to day transactions होता है उसमें price का fluctuation को हमें cover करना पड़ता है और दूसरा आपका जो base inventory है उसमें अगर price में एकदम से उतार चड़ावाता है तो आपको cover करना चाहिए यह दोनों के लिए इतने सालों से लोग natural hedging यूज़ करते थे कि दिन में समझो 500 गराम बेचा तो आज सेम भाव में 500 गराम खरीद लिया या 2 किलो बेचा तो 2 किलो खरीद लिया ताकि आपका जो sony का stock है वो maintain रहे तो आपको daily transaction में आप उसमें cover हो जाते है लेकिन अभी हम 56, 57 के बाद 46 पे भी आया था तो इस तरह के wild fluctuations जब होता है तो हमें जो exchange में बहुत सारे platforms available है उसका हम use कर सकते है और उसके लिए जो futures market है वो कर सकते है लेकिन मेरा सभी जोलेस को यह request है कि जब कभी भी आप ऐसा futures contract में जाओगे तो कोई भी trained analyst या कोई trained आदमी के साथ क्योंकि उसमें अगर आपका क्या कहते है डारेक्शनल भी आपका अगर गलत हो गया तो उसमें आपको नुकसान बहुत बड़ा हो सकता है तो उसमें आप कभी भी speculation में मच जाईए और डारेक्शनल कॉल आपको लगता है कि अगर price नीचे आएगा तो short करके बैठी है लेकि पूरे हेजिंग में दो तीन चीजों का हर एक के स्ट्राटिज में इंपोर्टनस है एक तो जोलर का डेली वॉल्य में उसके पास स्टॉक कितना है उसके प्रपोर्शन में उसको लगता है कि ही कैन बैर लॉस तो पचास तका हेज करके रखिए यो पबिलिक लिमिटेड और लाज कंपनी जे वह बहुत बारी तो पूरा हंड्रेट परसेंट उनका स्टॉक हेज करके रखती है सेकंडली उनका कैश फ्लो का पोजिशन क्या है क्योंकि कभी-कभी मार्क्ट में अपको कैश फ्लो में प्रेशर आ सकता है तो उसके बारे में भी आप सोच सकते हैं और ज दूनों को मिला के किसी अच्छे सलाकार से बात करके आप स्ट्राटेजी करो तो यू कैन बी कवर्ड विद दहजिए